आज एक बहुत ही डिलीशियस सा chocolate desert हम बनाने जा रहे हैं। बहुत जल्दी ये बन जाता है, इसमें बेकिंग की ज़रूरत नहीं है, व्हिपिंग क्रीम की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही फटाफट से बन जाएगा और बहुत ही डिलीशियस होता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले कस्टर्ड बनाएंगे। तो दो चम्मच हम यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर ले रहे हैं। मैंने वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर यूज़ किया है। इसमें हम ठंडा दूध मिला लेंगे। तो वन फोर्थ कप हमने यहाँ पर ठंडा दूध लिया है। दूध और कस्टर्ड को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। इसमें कोई भी लम्प्स नहीं होना चाहिए, यानी कोई भी गुठली इसमें नहीं होनी चाहिए। तो जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसे साइड में रख देंगे। अब यहाँ कढ़ाई में हम आधा लीटर दूध ले रहे हैं। दूध आप फुल क्रीम भी ले सकते हैं, गाय का भी ले सकते हैं। कप से नापेंगे तो दो कप दूध हमने लिया है। अब हाई फ्लेम पर दूध में हम उबाल आने देंगे। तो दूध आप कच्चा भी ले सकते हैं, उबला हुआ भी ले सकते हैं, बट अल्टीमेटली हमें उसे बॉईल करना पड़ेगा। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा हम फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे। हमें दूध को गाढ़ा नहीं करना है, रिड्यूस नहीं करना है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। दूध में जैसे ही उबाल आएगा तीन चम्मच मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। आप चीनी कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। मेरे लिए तीन चम्मच चीनी बहुत है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे कस्टर्ड जो हमने मिक्स करके रखा था। कस्टर्ड को डालने से पहले एक बार अच्छे से चला लेंगे क्योंकि ये नीचे बैठ जाता है। तो अब एक हाथ से हम कस्टर्ड डालते जाएंगे दूध में और दूसरे हाथ से हम दूध को मिक्स करते जाएंगे। ये हमें इसलिए करना होता है ताकि जो कस्टर्ड है उसमें लम्प्स ना पड़े, गुठलियाँ ना आए। तो अच्छे से जैसे ही कस्टर्ड इसमें डाल देंगे अच्छे से हम इसे चलाते रहेंगे। दो से तीन मिनट तक हमें इसे ऐसे ही चलाते रहना है और दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे कि जो दूध की कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी थिक हो जाएगी, यानी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। ये पूरा प्रोसेस हमें मीडियम फ्लेम पर ही करना है। तो दो तीन मिनट में ये देखिए कंसिस्टेंसी इसकी गाढ़ी हो चुकी है। इस टाइम पर गैस को बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को हम पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक chocolate को हम मेल्ट कर लेते हैं। यहाँ हमने पैन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। एकदम लो फ्लेम पर हमें इसे गर्म करना है और इसके ऊपर हम रख देंगे chocolate. मैंने यहाँ पर डार्क chocolate लिया है, आप मिल्क chocolate भी ले सकते हैं या फिर आप दोनों को आधा आधा मिक्स भी कर सकते हैं। अब इसे लगातार हम इस तरीके से चलाते रहेंगे और एकदम लो फ्लेम पर हम chocolate को मेल्ट होने देंगे। तीन से चार मिनट के अंदर अंदर chocolate जो है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव भी कर सकते हैं थर्टी थर्टी सेकेंड्स के लिए। तो chocolate देखिए बढ़िया से मेल्ट हो गई है। अब इसे भी हम ठंडा होने देंगे। अब यहाँ हमने एक बेकिंग डिश ले ली है, आप चाहें तो केक टिन भी ले सकते हैं। उसमें मैं डाल रही हूँ बिस्किट्स। आप डाइजेस्टिव बिस्किट्स भी ले सकते हैं और आप चाहें तो जो रस्क आते हैं वो भी आप ले सकते हैं। इसे हम असेंबल कर देंगे।
और इसके ऊपर कस्टर्ड का लेयर डाल देंगे। जब कस्टर्ड और chocolate ठंडा हो जाए तभी हमें ये प्रोसेस करना है, याद रखिएगा। दूसरा लेयर जो है दोबारा हम बिस्किट्स का रख रहे हैं। जितनी लेयर्स बन रही हैं आपकी बेकिंग डिश में, आपके केक टिन में, आप उतनी लेयर्स इसमें बना सकते हैं। ये टोटली आपका चॉइस है, आप चाहें तो एक लेयर रखिए, चाहे तो दो रखिए। मैंने तीन लेयर्स इसकी बनाई हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे chocolate जो हमने मेल्ट किया था। जब chocolate ठंडा हो जाए तभी यूज़ करें, मेरी तरह गलती ना करें। मैं कुछ ज़्यादा ही जल्दी में थी इसलिए मैंने गरम-गरम chocolate ही डाल दिया और उसको इस तरीके से जब मैंने स्प्रेड किया तो वो थोड़ा सा ख़राब हो गया। तो मेरी तरह मत कीजिएगा, इसे मैं इस तरीके से फिनिशिंग दे रही हूँ बटर नाइफ से। एक लेयर बनानी है हमें chocolate की। बिस्किट का मैंने चूरा बना लिया था, यानी बिस्किट को मैंने मिक्सी में पीस लिया था पाउडर बना के। इस तरीके से मैंने गार्निश कर दिया है ताकि मेरी गलती किसी को पता ना लगे। और साथ ही ये मैंने डार्क chocolate लिया है जिसे मैं ग्रेट कर रही हूँ ऊपर से, थोड़ा सा ये और अच्छा दिख जाएगा। दो घंटे के लिए हमने इसे फ्रिज में रखा और दो घंटे के बाद हमारा chocolate desert बनकर तैयार है। यकीन मानिए ये बहुत ही डिलीशियस बनता है। आप चाहें तो अगर कोई गेस्ट आ रहे हैं आपके यहाँ पर या आपको किसी फेस्टिवल पे इसे बनाना है तो आप एक दिन पहले भी बनाकर रख सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको जब भी सर्व करना हो आप आधे घंटे पहले इसे फ्रिज से बाहर निकाल कर रख दें। तो कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।